सो episode की स्टार्टिंग हम लोग देखते हैं कि सेलिली एंड बोबैन की फाइट टाउन के गार्डियन से हो रही होती है। देन हम लोग देखते हैं कि बोबैन उस पर अटैक कर देता है। शैडो स्ट्राइक जिससे कि बोबैन के क्लोन गार्डियन पर अटैक करने के लिए चले आते हैं एंड गार्डियन डिस्ट्रैक्ट हो जाता है। देन तभी बोबैन कहता है, सेलिली, अभी। एंड तभी सेलिली उस गार्डियन के पीछे आ जाती है एंड उस पर अटैक करती है। फ्लेम डांस एंड उस अटैक की वजह से चारों तरफ़ आग ही आग फैल जाती है। बट हम लोग देखते हैं कि उस जगह पर गार्डियन नहीं होता है। देन तभी सेलिली कहती है कि ऐसा हो ही नहीं सकता। वो अटैक साफ़ साफ़ उसके लगा था। एंड बोबैन कहता है, क्या वो उसका क्लोन था? देन हम लोग तभी देखते हैं कि वो गार्डियन सेलिली के पीछे आ जाता है एंड उस पर अटैक करने वाला ही होता है, तभी वहाँ पर जीली आ जाता है, जो कि सेलिली को बचा लेता है। एंड वो उस बंदे से कहता है, मुझे नहीं पता कि तुम कौन हो और तुम्हारा मकसद क्या है, लेकिन अगर तुमने मेरे फ्रेंड्स को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा। देन तभी वो बंदा जीली को घूरता है एंड वहाँ से गायब हो जाता है। ऐसे लिली जीली से पूछती है कि जीली, कि आखिर ये सब चल क्या रहा है और अभी थोड़ी देर पहले तुम कहाँ गए थे? तो जीली कहता है कि ये लंबी स्टोरी है तो मैं तुम्हें ये सब बात बताऊँगा, लेकिन अभी हम लोगों को पहले घर चलना चाहिए, क्योंकि ग्रैंडपा उबरे भी खतरे में होंगे। देन तभी सीन चेंज होता है एंड हम लोग देखते हैं सेलिली के घर को, जहाँ पर ग्रैंडपा उबरे होते हैं एंड वो कोई बुक पढ़ते हुए कह रहे होते हैं कि अगर जीली के पास सच में कियोटिक एलिमेंटल पावर है सो इस बुक में एक भविष्यवाणी है कि ये टाइम आएगा जब डीमंस एंड गॉड अर्थ पे आएँगे एंड अर्थ बुराई में डूब जाएगी एंड हम लोगों को सिर्फ़ वही बचा सकता है जिसके पास कियोटिक एलिमेंटल पावर हो। देन तभी वहाँ पे जीली की टीम आ जाती है, जिनको देख के ग्रैंडपा उबरे बुक बंद कर देते हैं एंड उनसे पूछते हैं कि आखिर तुम लोग वापस क्यों आ गए? क्या तुमने इतनी जल्दी अपने दोस्त से मिल लिया? देन वो लोग ग्रैंडपा उबरे को अपनी स्टोरी बताते हैं, जिसको सुन के ग्रैंडपा उबरे कहते हैं, क्या उन लोगों ने सच में तुम पर अटैक किया? सो सेलिली बोलती है, क्या आप उन लोगों को जानते हैं? सो उबरे बताते हैं कि वो जो जीली से मिला था, वो शायद से विंड मेज हिक्स था, और वो जो तुम दोनों से मिला था, वो था शैडो मेज, जिसका नाम है लूशियस। वो दोनों ही टाउन के गार्डियन है। सो वो बैन कहता है, क्या वो गार्डियन थे? तो उन लोगों ने हम पर हमला क्यों किया? सो उबरे कहता है हाँ वो लोग गार्डियन थे। इस टाउन में चार गार्डियन है, हिक्स, लूशियस, सेल्किया और वो जो सबसे ताकतवर होने का दावा करता है, उसका नाम है डोरो। ये लोग सबसे पहले हीरोज थे जो कि लटोनाया में कई सौ साल पहले आए थे एंड उन्होंने ही इस पूरे टाउन को बनाया है। इनके आने से पहले लटोनाया नर्क से भी बदतर था और तो और उनको सिर्फ़ मॉन्स्टर से ही खतरा नहीं था, बल्कि खाने की कमी की वजह से इंसान ही इंसान की जान का दुश्मन बन गया था। वो भूख मिटाने की वजह से अपने ही दोस्त की लाश तक खा जाते थे और यहाँ तक कि बच्चों को भी नहीं छोड़ते थे। और जब इंसानियत की पूरी की पूरी उम्मीद खत्म हो चुकी थी, तभी यहाँ पर डोरोप आया और उसने इंसानों को इकट्ठा किया। उन्होंने इंसानों को फ़सलों के बीज दिए एंड उनको मिलकर रहना सिखाया एंड काफ़ी सारे रूल्स एंड रेगुलेशन भी बनाए। वो शायद से हमारे लेटोनाया को छोड़ने के इंटेंशन को खतरा मानता है। उसे लगता है कि ऐसा करने से मॉन्स्टर्स और ज़्यादा भड़केंगे, जिससे कि विलेज में और ज़्यादा खतरा आ जाएगा। देन तभी जीली उबरे से कहता है कि आपको पता है कि इस टाउन का सो कॉल्ड पीस मासूमों की बलि देके मिलता है। आपने हम लोगों को इसके बारे में क्यों नहीं बताया? जिसको सुनकर सब लोग चौंक जाते हैं। एंड बोबैन कहता है कि जीली, तुम ये सब क्या बकवास कर रहे हो? देन तभी जीली उबरे से कहता है, इस टाउन के लोगों ने मॉन्स्टर के साथ एग्रीमेंट किया था, जिसके चलते मॉन्स्टर्स को कुछ लोगों को खाने के रूप में दिया जाता है। आपको इसके बारे में पता था ना ग्रैंडपा उबरे?
ग्रैंडपा, आपने हम लोगों को स्टार्टिंग से सच्चाई क्यों नहीं बताई? क्या इसका मतलब मैं ये समझूं कि आप भी उन लोगों के साथ मिले हुए हो एंड आपने भी सर्वाइव करने के लिए ऐसे घटिया रास्ते को चुना है? सो सेलिली बोलती है रियली ग्रैंडपा उबरे ऐसे इंसान नहीं है, वो ट्वेल्व हीरोज में से एक है। तभी ग्रैंडपा उबरे कहते हैं कि सेलिली चुप हो जाओ, तुम्हें झगड़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो भी कुछ जीली ने कहा है वो कुछ गलत नहीं है। मैं भी सबसे छुप कर इस घटिया काम में एंगेज था। सो ये बात सुनकर सब लोग चौंक जाते हैं एंड ग्रैंडपा बोलते हैं कि जीली, अगर एक वक्त है जहाँ पर तुम्हें अपने करीबियों और मासूमों के बीच में किसी को चुनना पड़े तो तुम किसको चुनोगे? मेरी जगह अगर कोई और भी होता फिर भी यही चुनता, क्योंकि कोई भी परायों की वजह से अपनों की जान नहीं खोना चाहता। क्या ये गलत है जीली? उन लोगों ने पहले सेलिली एंड बोबैन को मारने की धमकी दी थी और अगर मैं उनकी बात नहीं मानता तो ये लोग मेरे आँखों के सामने ही मारे जाते हैं। मैं भी अच्छाई का ही साथ देना चाहता हूँ, लेकिन मैं इनको खोना भी नहीं चाहता। सेलिली एंड बोबैन मेरी लाइफ में सबसे ज़्यादा मायने रखते हैं, मैं उनको खोना बर्दाश्त नहीं कर सकता। अगर मैं तब अकेला होता तो ये रास्ता कभी भी नहीं चुनता, चाहे मेरी जान ही क्यों ना चली जाती, क्योंकि मैं कभी भी ऐसा कायर नहीं था जो कि अपनी मौत से डरता हो। देन तभी जीली बोलता है कि आप अगर इतने ही पावरफुल थे तो आपको अपनों की रक्षा करने के लिए किसी तरीके की डील क्यों करनी पड़ी? आपको ये सब इसीलिए करना पड़ा क्योंकि आपको लगता था कि उन फोर गार्डियन को हराने का कोई भी रास्ता नहीं है। देन उसकी बात सुनकर सब लोग चौंक जाते हैं एंड वो बैन कहता है कि जीली, आखिर तुम ये सब क्या बकवास कर रहे हो? क्या तुम ग्रैंडपा ऊपरे की ओर उंगली उठा रहे हो? अगर तुम ऐसा कुछ करोगे तो मैं तुम्हें यही मार दूँगा। सो सेलिली बोलती है कि जीली, वो बैन सही कह रहा है, क्योंकि यहाँ तक कि अगर तुम कोई गॉड भी हो फिर भी तुमसे पावरफुल और भी ज्यादा गॉड सामने आते रहते हैं, और ग्रैंडपा ओबरे तो फिर भी सिर्फ इंसान है। एंड जीली उबरे से पूछता है कि अच्छा ये बताइए, अगर आपको बोबैन एंड सेलिली के बीच में किसी को चूज करना पड़ेगा सो आप किसको चूज करेंगे? ग्रैंडपा, मेरे सोचने का यही तरीका है, मुझे माफ करना अगर मैंने आपको किसी तरीके से तकलीफ पहुंचाई हो। सो ग्रैंडपा बोलते हैं कि जीली, तुम्हें माफी मांगने की कोई भी जरूरत नहीं है, जिसको भी माफी मांगने की जरूरत है वो हूँ मैं, क्योंकि मैंने पहले ही यहाँ से निकलने की पूरी पूरी उम्मीद छोड़ दी थी, लेकिन जब से मैं तुमसे मिला हूँ मेरी उम्मीद वापस से जाग उठी है। सेलिली, बोबैन, तुम लोग अब बड़े हो चुके हो, तो मैं तुम्हें एक चॉइस देता हूँ, तुम्हारी चॉइस ही तुम्हारा भाग्य डिसाइड करेगी। अगर तुम रिस्क नहीं लेना चाहते हो फिर भी मैंने तुम लोगों के लिए एग्रीमेंट करा हुआ है। देन तभी सेलिली कहती है कि आप जहाँ भी जाओगे हम लोग आपके साथ ही आएँगे। एंड बोबैन भी कहता है कि सेलिली को प्रोटेक्ट करने के लिए कोई तो होना चाहिए, सो मैं भी आपके साथ ही चलूंगा। देन तभी जीली कहता है कि ग्रैंडपा, अब समय आ गया है आवाज उठाने का, हम लोग अपने आजादी और अपने लोगों के प्रोटेक्शन के लिए फाइट जरूर करेंगे। देन तभी उबरे भी खड़ा हो जाता है एंड कहता है कि अगर हम लोगों को यहाँ से बाहर निकलना है तो हम लोगों के पास उन फोर गार्डियन से लड़ने के अलावा कोई और चारा नहीं है। वो जो जीली से लड़ा था विंडमेज हिक्स, वो सबसे कमजोर गार्डियन है, बाकी के तीन गार्डियन तो उससे भी ज्यादा पावरफुल है। बाकी तीनों से लड़ना बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला है, और खास करके उस डोरोब से, क्योंकि वो यहाँ का सबसे पावरफुल इंसान है। और जितना मैं उन लोगों को जानता हूँ, हिक्स जैसे ही रिकवर करेगा वो बदला लेने जरूर आएगा। सेलिली, बोबैन, मैं तुम सबको एक बहुत ही खतरनाक ट्रेनिंग देने वाला हूँ, अब जो भी कुछ होएगा तुम लोगों पे ही डिपेंड करेगा। एंड वो लोग कहते हैं ठीक है। देन तभी सीन चेंज होता है एंड हम लोग देखते हैं जीली को जो कि कहीं पर लेटा होता है एंड वो सोच रहा होता है मुझे तो याद भी नहीं है कि मैं अपने घर कितने टाइम से नहीं गया हूँ। मॉम, मैं बहुत जल्दी वापस आऊँगा। देन तभी उसकी बच्ची तितली के पीछे खेलते खेलते गिरने वाली होती है बट तभी जीली उसको बचा लेता है। देन तभी वो एक पेड़ के नीचे बैठ के सोचने लगता है कि हालाँकि मैंने बीस्ट किंग को मार के बहुत ज़्यादा एक्सपी गेन की है, लेकिन फिर भी मुझे बस टेन लेवल ही मिले हैं एंड मेरे पास फिफ्टी स्किल पॉइंट भी पड़े हुए हैं। एंड वो जो अजीब आदमी था वो भी काफ़ी टाइम से गायब है। देन वो सोचता है कि जब भी मैं अपने केओटिक एलिमेंटल स्किल एक्सटिंग्विश का यूज़ करता हूँ सो मेरी नाइन्टी परसेंट एचपी चली जाती है। हालाँकि मेरी स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और मैं किसी भी तरीके की स्पेल और आर्मर को चीर सकता हूँ, लेकिन फिर भी मेरी एचपी काफ़ी ज़्यादा कम होती है, जिसकी वजह से कोई भी मुझे एक शॉट में ही मार सकता है। लेकिन ये अच्छी बात है कि मेरे पास बर्जर्क मॉर्निंग पोशन है, जिसको कि मैंने पहले परचेस किया था एंड इसको एक्सटिंग्विश की यूज़ करने के तुरंत बाद यूज़ करके अपनी हेल्थ रिगेन कर सकता हूँ। लेकिन इसको यूज़ करने के लिए मुझे आठ लेवल देने पड़ेंगे, जिसकी वजह से मैं इसको बार बार यूज़ नहीं कर सकता। एंड मेरे पास ना ही कोई अच्छी हीलिंग स्किल है एंड ना ही अच्छा डिफेंस एंड जब तक मेरे पास कोई अच्छी हीलिंग स्किल नहीं आती, तब तक मैं अपने सारे सारे पॉइंट अटैक में ही इन्वेस्ट करूँगा। एंड एक्सटिंग्विश को यूज़ करने के बाद मैं अपने पोशन को पी लूँगा, जिससे कि मेरी एचपी फुल हो जाएगी। एंड मैं अपने अटैक्स को ही अपने डिफेंस के रूप में इस्तेमाल करूँगा। देन तभी सिस्टम उसको मैसेज शो करता है, जिसको देखकर जीली चौक जाता है। एंड उस मैसेज को भेजा होता है बस्टिंग स्वीट हार्ट ने, जिसको देख के जीली कहता है, बस्टिंग स्वीट हार्ट ये ये तो जियोमी है। आखिर ये सब चल क्या रहा है? मेरे पास जियोमी का मैसेज कैसे आ सकता है? क्या मैं अब बाहरी दुनिया के साथ कम्युनिकेट कर सकता हूँ? एंड जियोमी ने उसको बहुत सारे मैसेज भेजे होते हैं। एंड वो बताती है कि एक दिन उसके कॉलेज में एक गंजा आदमी आया था, जिसने की बताया कि जीली और उसकी मॉम यहाँ से शिफ्ट कर रही हैं। तुमने मुझे ये सब क्यों नहीं बताया? क्या तुम मुझसे गुस्सा हो? अगर तुम मुझसे गुस्सा भी हो, फिर भी मुझे इग्नोर मत करो, क्योंकि मुझे तुम्हारे साथ टाइम बिताना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। और जब भी तुम इस मैसेज को पढ़ो, मुझे रिप्लाई ज़रूर करना। एंड ये मैसेज पढ़ के जीली सोचता है आखिर मॉम जा कहाँ रही है? और मैं तो किसी गंजे आदमी को नहीं जानता। आखिर वो आदमी कौन है? नहीं, कुछ तो गलत हो रहा है। क्या ऐसा हो सकता है कि मेरी फ़िज़िकल बॉडी वहाँ पर कोमा में है, क्योंकि मेरी कॉन्शियसनेस गेम के अंदर है और मॉम हमारा घर बेचकर दूसरी जगह शिफ्ट क्यों कर रही हैं? क्या वो घर बेच के मेरा इलाज करना चाहती हैं? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि हमारे पास पैसों की बिल्कुल भी कमी नहीं थी। आखिर ये सब चल क्या रहा है? मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। तभी उसके पास वो बच्ची आने लगती है, जिसको कि जीली अपने से दूर कर देता है एंड कहता है, अभी नहीं, अभी मुझसे दूर रहो। एंड जिसकी वजह से वो बच्ची ज़मीन पर गिर जाती है एंड रोना शुरू कर देती है, जिसकी वजह से सिस्टम पे वापस एक डिस्प्ले आता है कि तुमने एक लिविंग बीइंग को बैड फील कराया है, इस वजह से तुम्हें पनिशमेंट मिलेगी। देन जिली वापस से दूसरी जगह पर टेलीपोर्ट होने लगता है। देन हम लोग देखते हैं कि वो जहाँ पर आया होता है वहाँ चारों तरफ़ आग ही आग होती है। वो एक वॉल्केनो पे खड़ा होता है एंड उसके नीचे लावा की नदियाँ बह रही होती हैं। देन वहाँ पर एक काफ़ी बड़ा मॉन्स्टर आ जाता है जो कि जीली पे अटैक करने वाला होता है एंड जीली भी उस पर अटैक करने के लिए तैयार हो जाता है। देन तभी सीन चेंज होता है एंड हम लोग देखते हैं ब्रॉस को, जो कि सोच रहा होता है कि उबरे यहाँ पर है एंड उसने हम दोनों को किसी को भी कुछ भी बताने से मना किया है। आखिर वो ये सब क्यों कर रहा है? देन उबरे बताता है कि वो ट्वेल्व हीरोज में से एक है। सो ब्रॉस को कुछ याद आता है एंड वो कहता है, क्या क्या आप ट्वेल्व हीरोज में से एक हो? आप क्या वही उबरे हो जो कि स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर है, जिसने कि उबरियन की बैटल में क्विंक एंड ट्रोल को हराया था? मुझे लगा नहीं था कि मैं मरने से पहले आपसे कभी मिल भी पाऊँगा। क्या आप भी यहाँ कैद हो? सो उबरे कहता है, मैं पहले ट्वेल्व हीरोज में से एक था, लेकिन अब मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ एक बुढ़ा आदमी हूँ, जिसको याद तक नहीं है कि वो यहाँ पर कितने टाइम पहले आया था। और जो भी तुमने बातें मेंशन की हैं, वो सब मेरा पास्ट है एंड बेहतर यही होगा कि तुम प्रेजेंट में जीना सीख लो। Then ब्रॉस कहता है कि मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा है कि जिसको मैंने किस्से और कहानियों में सुना था वो मेरे सामने बैठा है। क्या आप मुझसे यहाँ पे कुछ कहने आए? सो उबरे कहता है हाँ मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे लिए कुछ काम करो। सो ब्रॉस कहता है, लेकिन क्या ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपको मेरे पास तक खींच लाई? सो उबरे कहता है, ज़्यादा कुछ नहीं, बस अगर तुम्हारे पास कोई जीली एंड बीस्ट किंग की फाइट के बारे में पूछने आए तो तुम दोनों एक सिंगल डिटेल तक नहीं बताना। तुम लोगों को इस पूरी चीज़ को सीक्रेट रखना पड़ेगा। सो ब्रॉस कहता है, अंकल उबरे, आप चिंता मत करिए, हालाँकि मुझे पता नहीं है आप ये सब क्यों कर रहे हैं, लेकिन फिर भी अगर हमसे कोई पूछने आएगा तो हम लोग अपने मुँह से एक शब्द तक नहीं निकालेंगे। Then उबरे वहाँ से उठ के जाने लगता है एंड कहता है, मैं अभी के लिए चलता हूँ, अपना ध्यान रखना। एंड ब्रॉस मन में सोच रहा होता है कि यहाँ तक कि ट्वेल्व हीरोज में से एक उबरे भी यहाँ पे फंसे हुए हैं, सो मेरा यहाँ से निकलना तो बिल्कुल ही नामुमकिन है। Then तभी उबरे रुकता है एंड कहता है हाँ वैसे तुम्हें मैं ये बताना भूल गया कि हम लोग यहाँ से निकलने के लिए लेटोनाया की गहराइयों में जाने की प्लानिंग कर रहे हैं एंड इसलिए कुछ टैलेंटेड लोगों को रिक्रूट कर रहे हैं। अगर तुम यहाँ से निकलने में इंटरेस्टेड हो देन तुम टाउन के साउथ में आ जाना, मैं वहाँ तुम्हारा वेट करूँगा। देन तभी उबरे के जाने के बाद वहाँ पर फिलोगा आ जाता है एंड वो कहता है, मुझे लगा नहीं था कि तुम अभी खड़े होने की हालत में होगे, ऐसा लगता है कि तुम्हारे घाव काफ़ी हद तक भर चुके हैं, लेकिन फिर भी तुम इतने लेट क्यों उठे? सो ब्रॉस कहता है, सब कुछ यहाँ के हाईली स्किल्ड हीलर की वजह से ही हो रहा है, उन्हीं की वजह से मेरा बोन फ्रैक्चर तक इतनी जल्दी ठीक हो पाया और मैं कुछ दिनों पर लड़ाई करने के भी काबिल हो जाऊँगा। वैसे फिलोर्गा, क्या उबरे तुम्हारे पास भी आए थे और तुम्हें यहाँ से निकलने के बारे में और टेंपल के बारे में कुछ बताया था? सो फिलोर्गा बोलता है, क्या उबरे? वो तो ट्वेल्व हीरोज में से एक है ना, क्या वो यहाँ पर है? सो ब्रॉस कहता है हाँ मैं भी एक वॉरियर क्लास का हूँ एंड उबरे मेरे आइडियल थे, उनसे मिलना मेरे लिए सपने के बराबर था और मैंने पहले उनकी बहुत सारी फ़ोटोज़ कलेक्ट की थी, लेकिन इन सब के बाद भी मैं आज उनको नहीं पहचान पाया था। सो फिलोर्गा बोलता है, ऐसा कैसे हो सकता है, उबरे तो वही है ना जिसने उबरियन की बैटल में ब्लैक सी में अकेले ही जाके क्विंक एंड ट्रोल्स को मारा था, वो यहाँ पर कैसे फंस सकते हैं? ट्वेल्व हीरोज को अपना टाइटल बस कहने के लिए ही नहीं मिला था, वो पूरी दुनिया में स्ट्रॉन्गेस्ट थे, उन बारह लोगों को हराना किसी के लिए भी नामुमकिन था। एंड ब्रॉस बताता है कि हर पाँच साल में द स्ट्रॉन्गेस्ट नाम की एक इंटरनेशनल बैटल रखी जाती है, जिसमें से सभी के सभी गिल्ड अपनी तरफ़ से पांच पांच वॉरियर्स को भेजते हैं। इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन जीतता है और कौन हारता है, बट उस टूर्नामेंट की एंड में सारी सारी गिल्ड अपनी तरफ़ से एक एक स्ट्रॉन्गेस्ट हीरो को चुनते हैं, इसीलिए उनको ट्वेल्व स्ट्रॉन्गेस्ट हीरोज कहा जाता है। उस साल underdog and Thunderbird guild ने सच में अपनी प्रेजेंस से दुनिया को हिला दिया था। उबरे ने सिर्फ़ अपनी दम पे पूरे थंडरबर्ड गिल्ड का नाम पूरी दुनिया में फैला दिया था। हालाँकि उबरे की थंडरबर्ड गिल्ड को फिनिक्स गिल्ड ने किसी तरह हरा दिया था। तुम्हें पता होना चाहिए फिनिक्स गिल्ड के पास रिप्रेजेंटेटिव पिछली बार के ट्वेल्व हीरोज के बराबर पावरफुल थे, लेकिन वो लोग मिलकर भी उबरे को बहुत मुश्किल से ही हरा पाए। लेकिन कुछ टाइम बाद बैटल ऑफ़ उबरियन में ही थंडरबर्ड गिल्ड पूरी तरह से तहस नहस हो गई कहा जाता है कि गिल्ड्स के फाइव स्ट्रॉन्गेस्ट में से सिर्फ़ और सिर्फ़ ओबरे ही बचा था और बाकी सब मौत को प्यारे हो गए। और उस इंसिडेंट के बाद ही ओबरे ब्लैक सी में गया और उसने अकेले ही क्विंक एंड ट्रोल को हरा दिया और उसके बाद वो रिटायर हो गया। और वो जो लड़का है चेन जिलियाओ, उसकी जितनी पावर्स हम लोग अचीव करने के बारे में सोच भी नहीं सकते। देन तभी सीन चेंज होता है एंड हम लोगों को दिखाया जाता है उबरे का पास्ट, जहाँ पर उबरे काफ़ी ज़्यादा जख्मी होता है एंड वो कह रहा होता है, बच के। एंड हम लोग देखते हैं सेलिली के पेरेंट्स को एंड उबरे ने इनको ही वार्न किया होता है, क्योंकि उन पे एक डीमन अटैक करने आ रहा होता है। बट इससे पहले कि ये लोग कुछ समझ पाते, उस डीमन का अटैक इन पे कनेक्ट हो जाता है। देन उबरे चिल्लाता है, मोर्स, लूना नहीं। एंड सेलिली के पेरेंट्स की डेथ ऐसे ही हुई होती है। देन प्रेजेंट में ग्रैंडपा उबरे सेलिली के पेरेंट्स की निशानी को ही देख रहे होते हैं और अपने पास के बारे में सोच रहे होते हैं। एंड वो कहते हैं, मोर्स, लूना, मैंने ये डिसाइड किया है कि मैं अपने साथ सेलिली को यहाँ से बाहर निकालूँगा। जो भी कुछ पास्ट में हुआ मैं उसको नहीं भूल सकता और ना ही बदल सकता हूँ। और मैं यहाँ पर इस वजह से बंद था क्योंकि मैं यही मानता था कि यहाँ पर ट्रैप होना ही मेरी पनिशमेंट है। लेकिन सेलिली के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए, उसको मेरी कर्मों की सजा नहीं मिलनी चाहिए। सो मैं उसको यहाँ से बाहर निकालूँगा ताकि वो अपने हिसाब से अपनी लाइफ जी पाए। और मैंने उसकी रक्षा के लिए गॉड ऑफ़ मार्शल थंडर की इंचेंटमेंट भी लगा रखी है, जिसकी वजह से अगर फ्यूचर में सलीली पे किसी भी तरीके की आँच आती है सो वो इंचेंटमेंट अपने आप ही एक्टिवेट हो जाएगी और उसके एक्टिवेट होने के बाद गॉड तक उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। इस बार मैं अपना प्रॉमिस नहीं तोड़ूँगा। एंड द सीन चेंज होता है एंड हम लोग देखते हैं जीली को, जो कि अभी अभी अपनी पनिशमेंट एंड करके ही आया होता है। एंड वो हफ़्ते हफ़्ते कहता है ये बच्ची का पनिशमेंट तो पहले से भी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होती जा रही है। आखिर ये सब चल क्या रहा है? देन द सिस्टम डिस्प्ले करता है कि जीली को जितनी बार भी पनिशमेंट होगी, हर बार मॉन्स्टर्स की पावर 10 परसेंट से इंक्रीज होती रहेगी, जिसको कि जीली एंड यूरोका देखने लगते हैं और जीली उसको देखकर चौंक जाता है। देन वो कहता है कि जब मैंने उस अंडे को देखा था, मैंने सोचा तो उसमें से कोई वेपन या पेट निकलेगा, लेकिन उसमें से तुम निकली। मेरी किस्मत आखिर कितनी झंड है, जिसको कि सुनकर यूरोका गुस्सा करने लगती है, जिसको देख के जीली कहता है कि तुम जो भी चाहे बोल लो, मुझे वैसे भी कुछ समझ नहीं आने वाला। देन अचानक से जीली चौंक जाता है एंड कहता है, एक सेकंड, क्या तुम इस सिस्टम को देख सकती हो? सो यूरोका हाँ में सर हिलाती है। देन जीली सोचता है कि ना ही इसको ग्रैंडपा उबरे देख सकते हैं एंड ना ही सेलेली। सो आखिर ये बच्ची कैसे देख पा रही है? क्या इस बच्ची के पास कुछ पावर्स है? एंड वो उस बच्ची से कहता है कि मुझे पता चल गया है कि तुम सिस्टम देख सकती हो, तो अच्छा मुझे ये बताओ कि क्या जो जियोमी का मेरे पास मैसेज आया था उसके पीछे तुम्हारा हाथ था? सो बच्ची ना में सर हिलाने लगती है एंड कुछ अजीब से बोलने लगती है जो कि जीली को बिल्कुल भी समझ नहीं आता। तो जीली कहता है, आखिर मैं ही गधा हूँ क्योंकि मैं बहस के आगे बीन बजा रहा हूँ और मैं आखिर ये सोच ही कैसे सकता हूँ कि जियोमी का मैसेज इस चूजे की वजह से आया होगा। देन तभी जीली के पीछे से एक आवाज़ आती है, जीली। एंड हम लोग देखते हैं कि वहाँ पर जीली की पूरी टीम आ चुकी होती है। तो जीली बोलता है, अच्छा सब लोग यहाँ पर आ गए एंड फ्लोरगा और ब्रॉस तुम लोग आखिर कैसे हो, तुमसे मिले हुए काफ़ी टाइम हो गया। सो ब्रॉस जीली को ताना मारते हुए कहता है, हाँ क्योंकि अब तुम हम लोगों को तो देखने आओगे नहीं, सो हम लोग ही तुमसे मिलने आ गए, है ना फ्लोरगा। सो जीली कहता है, सॉरी लेकिन जब मैं वहाँ पर गया था तो मेरे साथ कुछ अजीब हुआ था जिसकी वजह से मुझे वापस आना पड़ा। एंड जब मैं घर वापस आया तब बहुत ज्यादा देर हो चुकी थी, सो मैंने सोचा मैं तुम्हें डिस्टर्ब ना करूं, लेकिन ऐसा लग रहा है कि तुम दोनों ही अब ठीक हो चुके हो। सो ब्रॉस कहता है कि हाँ।
ये सब बोबैन स्लेली के केयर की वजह से है कि हम लोग इतनी जल्दी ठीक हो पाए। सो बोबैन चिढ़ते हुए कहता है, आखिर तुम ये बकवास क्या कर रहे हो? हम लोगों ने तुम्हारी कब केयर की? सो ब्रॉस कहता है, ठीक है ठीक है, लेकिन तुम मुझ पर चिल्लाओ मत। सो जीली कहता है, मुझे अच्छा लगा कि तुम लोग यहाँ पर आए हो, लेकिन आखिर तुम लोग यहाँ पर आए किस लिए हो? सो फिर बोलता है ऑब्वियसली हम लोग ग्रैंडपा उबरे की टीम में शामिल होने के लिए आए क्योंकि हम लोग यहाँ पर हमेशा हमेशा के लिए ट्रैप नहीं रहना चाहते। तभी ब्रॉस जीली की हाथ में वो बच्ची को देखते हुए कहता है, आखिर ये बच्ची कौन है? क्योंकि मैंने पहले कभी इसको तुम्हारे साथ नहीं देखा और ना ही तुम बीस्ट मैन की केव में इसको लेकर आए थे। देन तभी वो बच्ची ब्रॉस के हाथ में काट लेती है। सो जीली घबराते हुए कहता है, ब्रॉस, इसका नाम योरुका है। सो बोबैन कहता है कि तुम लोगों को हो गया, क्योंकि हम लोग यहाँ पर बातें पहनने नहीं आए। ग्रैंडपा उबरे हम लोगों को यहाँ पर ट्रेनिंग कराने के लिए लाए। सो ब्रॉस कहता है, हम लोग इतने दिनों बाद मिल रहे हैं एंड इसी वजह से हम लोग बात कर रहे हैं। सो उसमें चिल्लाने वाली बात कौन सी है? सो बोबैन कहता है, नहीं, हम लोगों को यहाँ पर ग्रैंडपा उबरे की ट्रेनिंग को सीरियसली लेना पड़ेगा। एंड वो लोग आपस में ऐसे ही छोटे बच्चों की तरह लड़ रहे होते हैं, जिसको देखकर ग्रैंडपा उबरे ज़ोर से हंसने लगते हैं। सो ब्रॉस उनको देखकर कहता है, ग्रैंडपा उबरे, आखिर आप हंस क्यों रहे हैं? सो ग्रैंडपा उबरे कहते हैं <laughs> कुछ नहीं, बस लेटनाया आने के बाद मैंने पहली बार इतने सारे लोगों को एक साथ खुश होते हुए देखा है। इस वजह से मुझे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। एंड सलीली भी ग्रैंडपा उबरे को देख के सोच रही होती है, मैंने पहली बार ग्रैंडपा उबरे को इतना खुश देखा है। देन तभी ग्रैंडपा उबरे अचानक से शांत हो जाते हैं और अपना एक्सप्रेशन चेंज कर लेते हैं। देन बोलते हैं, ठीक है, तुम लोग अभी थोड़ी देर यहाँ पर रिलैक्स कर सकते हो, लेकिन जैसे ही ट्रेनिंग शुरू होगी फिर रोना मत। सो ब्रॉस कहता है कि क्या हमारी ट्रेनिंग इतनी ज़्यादा डरावनी होने वाली है? आखिर अब हम लोगों को कैसे ट्रेन करेंगे ग्रैंडपा उबरे? सो उबरे कहते हैं, क्या डरावनी? ये वर्ड भी इस ट्रेनिंग को डिस्क्राइब करने के लिए कम पड़ जाएगा। यहाँ तक कि सभी के सभी ट्वेल्व हीरोज भी इस ट्रेनिंग को पूरा नहीं कर पाते हैं। देन वो अपने पास से एक आर्टिफैक्ट निकालते हुए कहते हैं कि बैटल सिर्फ़ स्पीड एंड एंड्योरेंस पर ही डिपेंड नहीं करती है, बल्कि हम लोगों को दुश्मन की वीकनेस एंड स्ट्रेंथ का पता लगाना पड़ता है। एक बैटल में पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन सेकंड भी हम लोगों की जीत या हार डिसाइड करने के लिए काफ़ी है। तभी हम देखते हैं उस आर्टिफैक्ट की मदद से सारे के सारे लोगों के क्लोन्स बन के रेडी हो जाते हैं। एंड उबरे कहते हैं, लेकिन अगर ये टीम बैटल होती है तो वहाँ पर जीतने के लिए तुम लोगों को टीम वर्क और म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग ज़रूरी है। एंड उबरे बताते हैं कि मेरे हाथ में ट्रेनिंग आर्टिफैक्ट है, जिसकी वजह से ये क्लोन्स बने हैं। इस आर्टिफैक्ट का यूज़ गिल्ड को काफ़ी मुश्किल चैलेंज देने के लिए किया जाता है। और ये जो क्लोन्स तुम्हारे सामने खड़े हैं, इनकी पावर्स एंड एबिलिटी तुम्हारे बराबर ही है। यहाँ तक कि इनके पास तुम्हारे जितनी एलिमेंटल पावर भी है। बट यहाँ पर एक ट्विस्ट है, इनकी कॉम्बैट पावर तुम लोगों से डेढ़ गुना ज़्यादा है। तुम लोग चिंता मत करो, ये क्लोन्स तुम्हारी बॉडी को बिल्कुल भी डैमेज नहीं करेंगे, लेकिन तुम लोगों को दर्द ज़रूर महसूस होएगा। अगर तुम लोगों में से किसी को भी एक क्लीन कॉम्बो पड़ गया तो वो बैटल से एलिमिनेट हो जाएगा और उसको यहाँ पे लड़ने का दोबारा कोई भी चांस नहीं मिलेगा और उसके क्लोन का बर्डन बाकी टीम पे फिर से बढ़ जाएगा। जिसके ज़रिए मैं तुम्हें एक रियलिटी को बताना चाहता हूँ कि हम लोग के टेंपल जाने के रास्ते में अगर हम लोग अपने किसी टीम मेंबर को खो देते हैं तो हम लोगों के ऊपर उसका पूरा बर्डन आ जाएगा और हम लोगों की बैटल और भी ज़्यादा मुश्किल और मुश्किल होती जाएगी। यही है तुम लोगों की ट्रेनिंग।
एंड एपिसोड खत्म होता है यहीं पर। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो सो लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। एंड वीडियो को अपने सारे सारे ओटाकू फ्रेंड्स के साथ दबा के शेयर कर देना। एंड वीडियो जैसी भी लगी हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। लाइक है मैं वन थाउज़ेंड लाइक का। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। You are watching Anime Nexus signing out.